हेलो स्टुडेंट्स आज हम नीट के हिसाब से एक बहुत ही अच्छा स्कूरिंग टॉपिक देखने वाले अंडर 10 मिनिट्स और बहुत सारे प्रिवियस एस क्वेशन भी देख लेंगे जो काफी रिपीट होते हैं नीट में हो सकता इस साल भी रिपीट हो जाए तो जो इस तरीकी के सबसे रहरा सवाल देखने को मिलते हैं वू होता है पॉइंट चार्ज पेस तब पॉइंट चार्ज के करण देखो पॉइंड़ेकUS एंरज मान लो हमारे इस तरीके से यहां पर एक point charge है, यह है हमारा Q1, अब अकेला point charge है तो कोई potential energy नहीं होगी, लेकिन जैसे ही मैं कहीं दूर से एक दूसरा point charge लेके आऊँगा इसके पास में, तो अब इन दोनों के बीच में कुछ potential energy होगी, क्यों? क्योंकि जब हम इसको यहां से लेके आ रहे थ होगा, इसलिए potential energy आ जाएगी, जैसे ही माउस को मैं ऊपर उठाता हूँ, तो मैं कुछ work done करता हूँ, ठीक वैसे ही कुछ यहां पर होता है, तो मादलों यहां पर इस जगे पर हमें, दूसरा charge लेकर के आ गया, वो है charge हमारा Q2, तो हमारी जो potential energy हो जाती है, वो दिए KQ1 Q2 upon R, यह R square तो यह तो force होता है, it will be only KQ1 Q2 upon R, अब इन दोनों के बीच में potential energy हमें पता चल चुके, अच्छा मादलों यहां से मैं इस Q2 charge को हटा दो, मुझे Q2 charge नहीं जाए, मैं बोलना चाहता हूँ कि इस जगे पर यह जो particular जगे है, इस जगे पर मैं कोई भी charge लेक्या हू तो उसकी potential energy मैं इसी formula के हिसाब से लिख सकता हूँ, लेकिन वहाँ पर Q2 नहीं होगा, तो यहां से आप इस Q2 को हटा दो, तो यह जो चीज़ बचती है, उसे हम बोलते हैं उस जगे का potential, और यहां का potential, देखो अगर यह distance है R, इस जगे का potential V, उसको मैं क्या बोलूँगा, हो जाएगा, सिर्फ के Q1 divided by R, अब अगर मैं कहीं से इस तरीके से एक charge लेकर के आया, है ना, वो charge कौन सा होगा, मान लो Q2, तो उसकी potential energy कितनी हो जाएगी, potential energy तो यही होनी है, यह part जो है, वो होता है, सिर्फ potential, तो potential को अगर मैं उस charge से multiply कर दूँ, तो मुझे potential energy मिल है, तो हमें यह चीज लिख लेनी चाहिए, हमारे पास लिख चुक है, अब देखो सवाल आप से किस तरीके के पूचे जाएगे, आपको कुछ दे दिया जाएगा कि यहाँ एक charge है, यहाँ एक charge है, इन सभी charges के कारेंट, पहली बात तो आप किसी भी particular point का potential निकाल सकते हैं, यहाँ का potential हमने निकाल दिया, बोलेंगे कि इस charge को उठा करके हमने यहाँ से यहाँ पे रखती है, तो आपको यहाँ का potential पता करना है, यहाँ का potential पता करना है, फिर इस charge को यहाँ से यहाँ ले जाने में जितना work done करना पड़ता है, वो क्या हो जाएगा, इस change in potential energy, वही हम सारे questions देखेंगे तो हमाई पास जो work energy theorem से equation आती है वो क्या होती है initial potential energy plus उसमें अगर मैं कुछ work done कर दूं तो उससे मिलती है मुझे final potential energy potential energy find करने का तरीका होगा u is equal to charge multiplied by potential point charges के कारण जो potential होता है वो हम इस तरीके से निखालते हैं और यह scalar quantity होती है इसको भी हम लिखते हैं कि this is a scalar quantity all right तो अब स्टार्ट करते हैं questions देखो कितने सारे questions repeat होते हैं और क्या मज़ा आने वाला है से पहले मैं आपको बता दूँ मेरा नाम विक्रांत किरार है मैं IT खड़कों से mechanical engineering करी है मैं NEET और जही के लिए physics educator हूँ बहुत सारे videos में बनाता हूँ मेरा focus mostly होता है कि practical तरीके से कैसे हम science को समझा सकते है मैं बहुत सारे experimental videos भी बनाता हूँ आप चाहो तो YouTube पे search भी कर सकते हो साथ में filmmaking और vlogging भी करता हूँ वो भी आप देख सकते हो free time में अपने लेकिन अभी हम focus करेंगे पढ़ाई पर क्योंकि हमें crack करना है NEET और उसकी date announce हो चुग है और राइट पहला question as per the diagram a point charge plus q is placed at the origin तो देखो यहाँ पर plus q हमारे लिए रखा हुआ और region पर work done in taking another point charge minus q from the point a जिसके coordinate क्या है 0,a तो यानि कि यह वाला distance कितना हो गया कैसे हो देखो एक्स की value 0 है y की value a है तो यह वाला distance हमारे पास हो जाता है this distance is a to another point b जिसके coordinate है a,0 तो यहाँ से यहाँ का distance यह भी हमारे पास आ जाता है a okay along the straight line path a,b is पहले तो एक बात बताओ यहाँ पर हमारे पास जो दूसरा चार्ज है वो क्या है वो है minus q तो क्या यह दोनों charges attractive nature का force experience करेंगे जी हाँ तो यहाँ से इसके उपर attractive force इस तरफ लगेगा इस पे भी इदर का attractive force लगेगा यह तो एकदम fixed है यह तो move करनी सकता तो यह अपने आप इधर आना चाहेगा लेकिन यह move बथकता है सिर्फ इस straight line में तो यह पहले इधर यहाँ तक आ जाएगा लेकिन अब अगर यह charge उधर जाना चाहे तो इसके पार देखो यह पीछे की तरफ इस तरीके सा attractive force लगाएगा तो कभी हमें negative work करना हमारी final potential energy अब हमें work done पता करना है यह हमसे सवाल में पूछा है लेकिन हम actually initial और final potential energy पता कर लेंगे अच्छा हमें जो पता करना है वो हो जाए का work done is equal to u final minus u initial potential energy का formula क्या होता है potential multiplied by charge तो क्या मैं लिख सकता हूँ अगर यह है मेरा point number 1 यह है point number B अच्छा A और B लिखा ही charge multiplied by यहां का potential तो वो हो जाएगी minus q multiplied by potential of B minus initial point की potential energy कित्ती हो जाएगी यहाँ पर potential energy हमारे पास कित्ती हो जाएगी charge जिसकी value है minus q multiplied by potential of A कुछ common निकलता हो देख रहा है यहाँ पर देखो मैं अगर common निकाल दूँ Q A को है सुरी सिर्फ q को common निकाल दूँ तो मेरे पास अंदर आ जाता है va minus vb अब देखो यहाँ पर हमारे पास potential energy की जगए अब हमें solve करना है सिर्फ potential के लिए अच्छा A और B के potential में difference क्या हमें पता है potential यह किसके कारण होगा देखो इस charge को तो हमने बाहर निकाल ही दिया है अब A और B का potential हमें पता करना है due to this point charge q अच्छा A का potential क्या होगा कोई मुझे बता सकता है क्या a point का potential आने वाला है k q divided by a इनका distance और यह charge k q by a इस point का potential कितना आने वाला है बताओ जल्दी से इनके बीच का distance अभी भी है ए तो यह आ जाएगा k q divided by a अच्छा वी ए और वी भी दोनों same आ गए क्यों same आ गए क्योंकि इन दोनों के distances बराबर है तो actually यह वाली value आने वाली है 0 इसका मतलब world band की value आएगी 0 option number a correct answer है अब दे deviation बता दू किस तरीके के आएंगे सवाल में हो सकता है क्योंकि यह वाला distance बराबर है इस distance के तो कभी सवाल दे दिया जाएगा कि straight line में आ रहे हो आप यह हो सकता बोल दिया है कि एक circular path आप इस तरीके से ले रहे हो यह बोल दिया जाएगा कि यहां से ऐसे जाकर कि आप ऐसे चार्जेज हैं, दोनों के बीच में कुछ distance इनिशली था ए, अगर मैं उसको pass लाके फिर उसी distance पे लिया हूँ या उसको दूर ले जाके फिर उसी distance पे लिया हूँ initial और final distance अगर बराबर है, तो क्योंकि electrostatic force एक conservative force होता है, हमें कोई work done करना नहीं पड़ता है ठीक है, तो एक और सवाल देखते हैं जल्दी से हमाँ पास यहाँ पर देखो क्या सवाल है इस पर हमाँ पास दो चार्जेज है है ना टू चार्जेज क्यूएं और क्यूट अर प्लेस 30 cm अपार्ट as shown in figure, q1 and q2 कहां रखी यहाँ पर रखा है q1, यहाँ पर रखा है q2 a third charge q3 is moved along the arc of a circle of radius 40 cm from c to d, तो यहाँ से देखो, यहाँ पर लेकर आया है circular arc में, circular arc में लेकर क्या है, इसका मतलब क्या होगा यह वाला distance और यहाँ से यहाँ यह वाला distance दूनों बराबर होने वाले है अब ही हमने क्या देखा था कि अगर कोई भी दो charges है उनके बीच का distance बदलता नहीं है initial और final distance बराबर है उन दोनों charges की आपस में कोई potential energy में change नहीं होने वाला है तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि Q3 की potential energy Q1 के कारण change नहीं होने वाली है Q1 के कारण कोई change होगी Q2 से ठेखो distance पहले ज्यादा था बाद में उससे distance change हो रहा है इसके कारण हमें calculate करनी है इसके कारण calculate करनी की ज़रूरत नहीं है distance change नहीं हो रहा है और यहीं बहुत interesting चीज है इस सवाल को बना देती है इसलिए इसको अल्रेड़ी हम star mark कर चुके है चलो इसको solve करना शुरू करते है The change in potential energy of the system is इतना aware case तो basically हमें change in potential energy पता करना है हमारी delta U हमें पता करना है वो हो चाहेगा potential energy final minus potential energy initial अब इसमें हम और एक चीज कर लेंगे कि हम consider ही नहीं करेंगे इस charge को या आप चाहो तो consider भी कर जकते है वो cancel out हो जाने वाला है तो देखो लिखना शुरू काते है potential energy final क्या हो जाएगी इस point का potential multiplied by charge Q3 तो वो हो जाएगी potential of point D multiplied by Q3 minus initial potential energy क्या थी potential of point C into charge minus V of C into Q3 okay potential of D कितना है देखो D के कारेंट जो potential potential of D हमारा आजाएगा A के कारेंट और B के कारेंट तो यहां से देखो मैं फिर से Q3 को common निकाल दूँगा potential of D की value आजाती है के Q1 upon ये वाला distance है 40 cm तो मैं उसको लेकोंगा point 4 plus K Q2 upon point 1 ये वाला distance कितना है 10 cm तो वो जाता है point 1 meter ये क्या चीज लिखी है मैंने this is potential of D minus Q3 into potential of C लिखना है हमें यापर potential of C क्या हो जाएगा देखो ये वाला distance है तो इसके कारेंट आ जाएगा के Q1 upon point 4 क्योंकि ये distance point 4 है और अब ये वाला distance भी हमें पता करना पड़ेगा अच्छा आप यहाँ पर पाइथागोरा स्थिरॉम का यूज करो अगर ये 30 cm है ये 40 cm है तो ये अपने आप 50 cm है तो काफी पॉपिलर हमाना ट्राइंगल है इसका स्क्वेर प्लस इसका स्क्वेर का अंडरूट करेंगा तो यहाँ पर आपको 50 cm का distance मिलने वाला देस इस 50 cm इस तरीके तो यहाँ पर इस पॉइंट का potential because of B हो जाएगा प्लस के क्यूटू अपन पॉइंट फाइब लेको हमाना तो 50 cm को ऐसा यूनिट में लिया है तो मैंने क्या बोला था कि इस ए से distance chain हुआ है यह भी 40 है यह भी 40 है तो basically यह वाली टर्म और यह वाली टर्म cancel हो जाए क्यों क्योंकि यहाँ पर minus already लगा हुआ है तो हम यहाँ पर इसको cancel इस तरीके से कर सकते हैं हमारा जो answer आने वाला है वो आ जाएगा यहाँ पर q3 into k q2 upon 0.1 minus k q2 upon 0.5 यहाँ पर आप बाहर कर दोगे और अंदर आपको मिल जाता है 10 minus 2 तो यह हो जाता है हमारा 8 q2 q3 into k के को हमने लिखा हुआ है 1 upon 4 pi epsilon 0 q3 भी हमाँ पास यहाँ पर है तो यह जो की बचा है हो जाता है हमारा 8 times q2 तो 8 times q2 हमारा option number c correct answer हो जाता है इस तरीके से आप इस तरीके के बहुत सारे questions solve कर जाते हो एक question मैं आपको दे रहा हूं homework यहाँ पर आपको देखना पढ़ेगा कि किस तरीके से potential change होता है यहाँ पर देखो इस जगह से उठा करके यहाँ पर लाया गया तो देखो इस बी वाले charge के कारण distance change नहीं हो रहा है तो इसके कारण potential energy में कोई change होगा आपको सिर्फ यह वाले एक एक आरण potential energy में change पता करना है initially इनके बीच का distance इतना था बाद में distance इतना हो गया है तो क्या potential energy में change होता है यह आप solve कर सकते हो answer comment में जरूर बताना और इस तरीके से और भी structured तरीके से पढ़ने के लिए आप science and fun की app डाउनलोड कर सकते हो यहाँ पे sessions की आप है उसको डाउनलोड करो और अपने नीट की तयारी शुरू कर दो जोश हो से